आज मैं कुंदन कुमार पुनः फिर क्लास सेवेंथ की जो गो ग्रामर की बुक है उसकी आज मैं टेंसेस chapter की क्वेश्चन नंबर यू की चर्चा करूंगा, जो कि सबसे ये लास्ट क्वेश्चन है इस chapter का। कहता है क्या कि write the tense of the verb in the following sentences. कहता है कि जो टेंस के रूप में इसे लिखा गया है, वर्ब का आखिर टेंस क्या है उसे आपको लिखने हैं। कहता है क्या कि आई हियर्ड यू। अब ये सेंटेंस के ये वर्ब से ही पता चल रहा है कि सेंटेंस किस में है, सिंपल पास्ट टेंस में, क्योंकि subject plus V two plus object. तो कहते हैं मैंने आपको सुना, आई हियर्ड यू। क्लियर? तो इसलिए बोला है कि सिंपल पास्ट टेंस लगाएंगे। हेयर कम्स द वैन। यहाँ जो आपको पता होना चाहिए कि जब कोई भी सेंटेंस हेयर और देयर से शुरू होता है उसके बाद लगने वाला verb generally simple present tense में ही होता है। हेयर कम्स द वैन। और इस प्रकार में कभी-कभी सेंटेंस में आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये सेंटेंस में फुल स्टॉप के साथ-साथ, क्योंकि आपकी बुक में तो यहाँ फुल स्टॉप दिया है, लेकिन कभी-कभी आपको इसमें साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन भी देखने का मौका मिलता है। तो इसलिए इसे सिंपल प्रेजेंट टेंस माने, जो कि मैंने यहाँ लिखा है। He is feeling very happy, वो बहुत ही खुश का अनुभव कर रहा है। तो भी आप देखते हैं कि वो बहुत ही जब जैसे ही कर रहा है तो फीलिंग की बात करें तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस ही लगेगा, क्योंकि subject plus is am are plus V four के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का। दूसरे की बात करूं कि अभी आपका दे रहा है फोर नंबर क्वेश्चन में कि I will get up late tomorrow, कि आज मैं कुछ लेट जगूंगा। तो अभी देखते हैं कि ये आई विल गेट अप है, इससे पता ही चल रहा है कि शैल और विल लगा होता है तो सेंटेंस सिंपल फ्यूचर टेंस में लगा होता है। तो अभी आप इसको सिंपल फ्यूचर टेंस माने। ब्रूटस मर्डर सीजर, ये ब्रूटस ने क्या किया, सीजर को मार दिया। तो यहाँ मर्डर्ड है, पास्ट टेंस का सेंटेंस है ये, इसलिए सिंपल पास्ट टेंस माने। I was playing basketball then, मैं उस समय क्या कर रहा था, तो मैं उसे बास्केटबॉल खेल रहा था। इसका क्या मतलब कि अभी यहाँ जब इस सेंटेंस को जो आप अगर लाएंगे तो ये सेंटेंस देन का मतलब जब अगर डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में जब लाएंगे तो नाउ का देन बनता है। इस रूप से जब इसको अगर बनाऊं तो अब क्या बनाएंगे कि मैं तब बास्केटबॉल खेल रहा था, तो उसमें से पास्ट कंटिन्यूअस टेंस माने। यहाँ देन का मतलब तब से है, उसी को जब अगर नाउ को जब अगर लाएंगे तो देन बनेगा, लेकिन अभी यहाँ इसे तब ही माने। कहता है क्या कि Bob will call on you tomorrow, बॉब आपको कल बुलाएगा। तो भी आप देखते हैं क्या कि यहाँ ये सेंटेंस किसी से पता चल रहा है, तो सिंपल फ्यूचर टेंस से ही पता चल रहा है। The train shall leave at four P M. Train कितने बजे खुलेगी, कितने बजे वहाँ से निकल जाएगी? चार पी एम में। अभी ये सेंटेंस से ही पता चल रहा है, यहाँ शैल की बात करा, द ट्रेन शैल है। अभी आपको देख के सेंटेंस कंफ्यूज हो रहे होंगे आप कि पता नहीं कि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है तो इसके लिए विल क्यों नहीं लगाया। तो आपको ये समझने में कहीं से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि जब भी कभी थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में शैल जब लगाया जाता है, इसका मतलब क्या है कि वो मोर देन हंड्रेड परसेंट की संभावना को कंफर्म करता है। वो कहता है वो ट्रेन खुलेगी ही, वहाँ से निकलेगी ही, कितने बजे, वो अपने स्थान छोड़ेगी ही, कितने बजे, चार पी एम में। इसलिए इसे सिंपल फ्यूचर टेंस माने। दूसरे की बात करूँ कि, अ, क्वेश्चन नंबर नाइन में कि he has lived here for many years, वह यहाँ बहुत सालों से रह चुका है। तो इसके लिए सेंटेंस से पता चल रहा है हैज़ और हैव प्लस वी थ्री जब लगा रहे तो इसका मतलब है सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में होगा, इसलिए इसे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस माने। There are, uh, thirty days in September, कितने डेज सितंबर में होते हैं? थर्टी डेज, तो ये पूरा कंफर्म है, तो इस रूप में इसे सिंपल प्रेजेंट टेंस ही माने। कहते हैं the weather was sunny last week, कहता है कि वेदर पिछले सप्ताह कैसा था? सनी था, तो इसलिए ये पास्ट टेंस को ही शो कर रहा है, इसलिए सिंपल पास्ट टेंस ही इसे माने। We go to the beach side every month, हम लोग प्रत्येक महीने बीच साइड जाते हैं। तो जब जाते हैं तो ये वी गो लगा हुआ है, इसका मतलब है सिंपल प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस होगा। कहता है we ate hungrily after our trek was over, कहता है कि हम लोग भूखे लोगों की तरह खाए, कब? जब हम लोग की लंबी पैदल यात्रा खत्म हो गई। तो यहाँ देखते हैं कि इस प्रकार के सेंटेंस को हम क्या मानेंगे। वी एट हंग्रीली है तो we eight लगाओ, इसका मतलब है क्या कि सब्जेक्ट प्लस वी टू है, तो इसका मतलब सिंपल पास्ट टेंस का सेंटेंस होगा। I am doing a course in French, मैं एक कोर्स फ्रेंच में करने जा रहा हूँ। तो इस सेंटेंस से पता चलता है subject plus am plus V four है, इसका मतलब सेंटेंस आपका प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का होगा, इस रूप से इसे समझेंगे आप। दूसरे की बात करूँ कि, अ, यहाँ जब आप देख रहे हैं they met us at the new hotel downtown, यहाँ जब भी देखेंगे कि वे लोग से हम लोग कहाँ मिले, तो न्यू होटल डाउनटाउन में हम लोग मिले। इस रूप में भी आप देखेंगे कि मैंने हद तक कोशिश किया है समझाने की, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसे समझ भी गए होंगे। और अगर आपको इसका चाहे तो आप स्क्रीनशॉट भी खींच के लिख सकते हैं। स्क्रीनशॉट खींच, खींच के आप चाहे तो रख लें अपने मोबाइल फ़ोन में, ताकि आसानी से आप बना भी सकें। और ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना ना भूलें। उसे शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा इसे देखकर कुछ सीख सके। और इसी प्रकार से आज आपका ये chapter पूर्ण रूपेण यू नंबर तक कंप्लीट कराते हुए पूरे के पूरे chapter आज आपका टेंसेस जो गो ग्रामर की बुक है क्लास सेवेंथ की, वो आज पूर्ण रूपेण कंप्लीट हुआ। Thanks a lot.